हर्याना कैबिनेट की एहम बैठक संपन हुई सचिवाले में हर्याना कैबिनेट की ये बैठक हुई हर्याना के शीत कालीन सत्र की तारीक पर इस दौरान मोहर लग चुकी है 15 दिसंबर से शुरू होगा शीत कालीन सत्र ये बड़ी खबर अपने दर्शकों को बता दें, कैबिनेट की बैठक में तै हुई सत्र की तारीक की सत्र 15 दसंबर से शुरू होगा कैबिनेट की बैठक में सत्र की तारीख पर मोहर लगी है तकरीबन एक घंटे के आसपास एक घंटे से दो घंटे के बीच यह बैठक चली सीधे रुखर लेते हैं चंडिगट से संबाद दाता रवी चंदेल हमारे साथ जुड़े हैं रवी शीतकालीन सत्र की तारीक को लेकर मोहर लगी और कौन-कौन सी एहम बाते रही कैबिनेट बैठक की? बिजनेस एडवाइजरी कमीटी की ठेढ़ निवरेत अधिकारीं को लेकर इसमुद्धे पर भी मन्थन कियागा। साथ ही साथ यह जिए हम जिकर करें। प्रदेश के अंदर तमाम जो विकास के कारे चले हूए उन विकास के कारे को और अधिक तेवर गती देने के लिए सरकार जो है वो लगभग एक हजार क्रोड रुपयों का करजा जो थी वो लेने वाली थी जिसको लेकर कैमिनिट की मंजूरी जो थी वो बेहद जरूरी थी ज इस पर जो है वो जाहिर तो पर मुहर जो है वो लगी होगी इसके लावा बहुत से अन्य मुद्दे थे जिन पर जो है वो कैमिनेट की मीटिंग के अंदर जो है वो चर्चा की गई बिलकुल आपने सेवा निवरित कर्मचारियों का जिकर किया उस पर भी और जानकारी दीजेगा साथी शीद कालीन सत्र बिजनस एडवाईजरी कमेटी में जरूर तारिकों पर महर लगेगी लेकिन बातें जरूर इस पर हुई होगी क्या बातें निकल कर सामने आ रही है कितने दिन का ये शीद कालीन सत्र होगा और उसके बीच में छुटियां भी आएगी कब तक ये चल सकता है देखें फिल्हाल जो जानकारी निकल कर आ रही है कि हर्याना विदान सभा का सीथ कालीन सत्र जो है वो 15 दिसम्बर से शुरू होगा और 19 दिसम्बर तक जो है वो सीथ कालीन सत्र चलेगा हलाकि यदि हम 16 दिसम्बर और 17 दिसम्बर का जिक्र करें तो 16 और 17 को जो है वो शनीवार और एतवार पढ़ता है तो ऐसे स्थिती के अंदर 15 दिसम्बर जो की शुकरवार है 15 दिसम्बर को शुकरवार से जो है वो 70 की शुरुवात होगी उसके वाद ऐत्रा दिसंबर, यानी कि सोंबार और منगलबार 19 दिसंबर, यानी कि तीन थनों तक सीध करेंट सत्र चलने के कयास करें, तक तेन के तीन थनों तक सीध करेंट सत्र की अवदी रहने वाली हैं। इसके लावा यदि हम सेवा निवरित अधिकारियों का जिक्र करें तो बहुत से बिभाग है जो भीभाग सीदे तो और पुलिक डीलिंग के साथ जोड़े हुए है चाहिए हम PWD विभाग का जिक्र करें, सिक्षा विभाग का जिक्र करें या फिर अन्य बोर्डों और निग्मों का जिक्र करें बिल्कुल रवी अमूमन ऐसा ही होता है कि जो विपक्ष है वो चाहता है कि लंबा सत्र चले लेकिन सत्र के दौरान भी हम देखते हैं कि कैसा हंगामा देखने को मिलता और कितनी ही चर्चा हो पाती है लेकिन बहुत बहुत इंटरस्टिंग रहने वाला है शीद कालीन सत्र भी बहुत से रीजन्स हैं बहुत से मुद्दे हैं जिनने लेकर विपक्ष सरकार को घेरता हुआ नजर आएगा और सरकार जो उनके द्वारा काम किये गए हैं उनकी तरफ अपना ध्यान आकरशित करता ह हुआ नजर आएगा लेकिन जो विधायक है हम देखते हैं हमोमन की जब आखिर के सत्र रहते हैं खासतोर पर जब किसी स्टेट में एक साल से कम का वक्त बचाओ चुनावों का तो लोग पॉलिटिकल लाइन से हटकर भी सवाल पूछ देते हैं क्यूंकि उन्हें अपने लो देखें जाहिर तोर पर जिस तरीके से यदि हम सीट कालिन सत्र का जिकर करें तो ऐसी स्थिति के अंदर जब चुनाव जो हैं वो सर पर हों लोगसभा और विधान सभा चुनाव दोनों जो हैं वो प्रदेश के अंदर कंड़क करवाने हो तो ऐसी स्थिति के अंदर हर विपक्ष का जिक्र करें तो उनकी तरफ से सीधे तोर पर खुद मुख्यमंतरी मनोहरलाल ने मोर्चा संभाला हुआ है हर सब्सक्रा के मंगलवार को मुख्यमंतरी विधायकों से विक्तिगत तोर पर मुलाकात भी करते हैं साथ ही साथ जो उनके हलकों की जो समस्याएं हैं और जो विकास के कारें उनके हलकों में चलाए जा रहे हैं उन्हों विकास के कारें का जो है वो सीधे तौर पर मुख्यमंतरी संग्यान भी लेते हैं कि आकर कर उनके हलकों के विकास के कारें जो है वो कहा तक पहुंचें तो वहीं अगर हम विपक्ष का जिख्र करेंको का जिख्र करें तो जाहिर तोर पर कॉंगरेस के जो विधायक उनके तरफ से सीधे तरो कहा जाता है तो लेकिन हम मुख्यमंतरी के बियानों को सुने या फिर जिस तरीके से मुख्यमंतरी जोरा विधानसभा के अंदर भी कहा सीथे तोर पर कहा गया था कि हमने हर सबका साथ सबका विकास के भाव के साथ जो है वो काम किया है और हर विधायक चाहे वो किसी भी राज़दिक दल से जुड़ा हुआ क्यों न कर जो है हर सतर में जो है वो सवाल लगाए जाते हैं हर सतर में जो है वो सवाल पूछे जाते हैं कि आखिर कर बदहाल सडकों की जो स्थिती है उसको कब तक सुधारा जाएगा खास तोर पर विपक्षी यदि हम कांगरेस के विधायकों का जिकर करें तो उनकी तरफ से लग का दिकलिये